Guys welcome back with another exciting video. आज की इस वीडियो में मैं एक ज़बरदस्त कंपैरिजन लेकर हाजिर हुआ हूँ। होंडा ने अभी रिसेंटली अपना स्पेशल एडिशन 2024 का लॉन्च कर दिया है। 2023 के मॉडल में और 24 मॉडल के अंदर क्या बड़े अपग्रेड्स हैं, क्या आपको 24 मॉडल लेना चाहिए या फिर स्टिक रहना चाहिए 23 मॉडल की जानिब भी। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो ज़रूर मस्टली सब्सक्राइब कर लें, बिकॉज़ इसी तरह की ज़बरदस्त और धांसू किस्म की वीडियोज़ हमारे चैनल पे आपको वक्तन फ़वक्तन मिलती रहेंगी। तो ये मौजूद है आपके सामने 2023 का मॉडल। आज दोनों का कंपैरिजन करने जा रहा हूँ। स्पेक्स पे बात नहीं करूँगा क्योंकि स्पेक्स जनरली वही नॉर्मल स्पेक्स हैं दोनों बाइक्स के अंदर, लेकिन मेजर जो अपडेट्स हैं उसके ऊपर बात की जाएगी आज की इस वीडियो के अंदर। और दोनों बाइक्स का जो कंपैरिजन है वो मेजर अपडेट्स के ऊपर, चेंजेस के ऊपर किया जाएगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं 2024 वाले मॉडल के बारे में जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। नए ग्राफिक्स एक तो इसमें इंट्रोड्यूस करवाए गए हैं जो आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं, जिसमें जो ये रेड वाला मॉडल है इसके अंदर जो पट्टी यूज़ की गई है येलो वाइट की, और साथ साथ ब्लू का बहुत बड़ा यहाँ पर टच नज़र आ रहा है। और बहुत अमेजिंग से ग्राफिक्स बनाए हैं। थोड़े से ग्राफिक्स जो हैं पहले के मुकाबले में छोटे छोटे कर दिए हैं, स्मॉल ग्राफिक्स कर दिए हैं। और आपको टापे के ऊपर भी दिखाता जाऊँ, पहले आप ज़रा टैंकी की ग्राफिक्स मुलाहिज़ा कर सकते हैं। होंडा का मोनोग्राम दे दिया गया है, साथ साथ ये ग्राफिक्स जो कर्व्स दे दी गई हैं वो काफ़ी अच्छी दी गई हैं। अच्छा, टापे के ऊपर जो आप आ जाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पहले ये स्पेशल एडिशन लिखा होता था, अब इसको क्राउन एडिशन में तब्दील कर दिया गया। ये पहले स्पेशल एडिशन था जी, अब इसका नाम क्राउन एडिशन रख दिया गया है। उसके अलावा गाइस जो यहाँ पर मेजर अपडेट हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा हैं। इस बाइक के अंदर कहा जा रहा है कि चेंजेस की गई हैं, सतहत्तर के राउंड अबाउट चेंजेस की गई हैं, जिसमें तकरीबन हमें जो इकतालीस चेंजेस हैं वो राउंड अबाउट इसके अंदर आपको बॉडी शेप में नज़र आएंगी, और जबकि जो रिमेनिंग चेंजेस हैं वो आपको इसके इंजन के अंदर की गई हैं। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं बाइक देखने में ओवरऑल लुक काफ़ी अच्छी निकल आई है। अच्छा, गोल्ड मॉडल भी इसका इंट्रोड्यूस कराया गया है, तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा गोल्ड का टच इसमें दिया गया है सीजी के अंदर। और ये आप देख रहे हैं जी क्रोम एडिशन लिखा हुआ है यहाँ पर इसकी क्रोम वाली पट्टी के ऊपर, और ये पट्टी भी काफ़ी स्टाइलिश डिज़ाइन की गई है। ब्लू कलर का यूज़ भी इसमें काफ़ी ज़्यादा किया गया है। तो भाई आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि ये ब्लू कलर वाले जो रेड में ग्राफिक्स दिए गए हैं आपको कैसे लग रहे हैं। ओवरऑल बाकी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुई हैं इसके अंदर। जो मेजर यहाँ पर डिज़ाइन में इंप्रूव आया है, एक तो इसका फ्रंट एम्बुलेंस चेंज कर दिया गया है, या आप मीटर देख सकते हैं, मीटर का डिज़ाइन पूरा इंटायरली एक डिफरेंट नया नज़र आ रहा है। और ये काफ़ी एक अच्छा टच मुझे नज़र आया और काफ़ी अमेजिंग भी लगा कि जो ग्राफिक्स है वो भी चेंज किए गए और मीटर के डिज़ाइन को भी ओवरऑल कंपैरिजनली चेंज किया गया पुराने मॉडल से। वो मैं अभी आपको आगे जाकर वीडियो में पुराने मॉडल से शेयर भी करने वाला हूँ। असम्बली साइड में कोई बड़ा अपग्रेड नहीं है, असम्बली साइड में आपको वही चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। तो ओवरऑल जो ब्लैक कलर है, ब्लैक कलर भी आप देख सकते हैं, इसमें ब्लू का टच ज़्यादा यूज़ किया गया है, साथ साथ वाइट का टच है और गोल्ड का टच, ये तीन कलर्स कम्बिनेशन ज़्यादा रखे गए हैं दोनों मॉडल्स के अंदर। और ये कलर मुझे ज़्यादा शाइनी लग रहा है, अट्रैक्ट ज़्यादा कर रहा है। ब्लैक के साथ ये जो ग्राफिक्स हैं वो ज़्यादा टचेबल लग रहे हैं। बाकी आप लोग नीचे कमेंट में बता सकते हैं कि आपको ब्लैक के ग्राफिक्स ज़्यादा बेहतर नज़र आ रहे हैं या रेड मॉडल के ग्राफिक्स आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं टापे के ऊपर जो है सिंपल वही सेम आपको क्राउन एडिशन लिखा हुआ मिल जाता है और क्राउन एडिशन देखने में काफ़ी खूबसूरत है यार, अच्छी चीज़ यहाँ पर इंस्टॉल की गई है। अब बात कर लीजिए चेंजेस को लेकर, तो यहाँ पर जो मेजर अपडेट्स किए गए हैं, फ्रंट का एम्बुलेंस चेंज कर दिया गया है, मीटर चेंज कर दिया गया है, सीट्स चेंज कर दी गई हैं और उसके अलावा जो है आपको ओवरऑल जो है ग्राफिक्स चेंज कर दिए गए हैं। ये तो नॉर्मली जो बॉडी शेप के अंदर हमें चेंज नज़र आए हैं, बाकी नट बोल्ट्स के अंदर भी काफ़ी बड़े चेंज हैं और उसके अलावा जो है यहाँ पर जो जंग वगैरह आलूदा वाला मामला था वो भी बेहतर कर दिया गया। इंजन की परफॉर्मेंस बेहतर हो गई है और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बेहतर बनाई गई हैं। लेकिन उन बेहतरियों के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर एक नज़र डाल लेते हैं ट्वेंटी थ्री मॉडल की जानिब। तो तेईस का मॉडल आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं, यहाँ पर ग्रीन का यूज़ ज़्यादा किया गया था क्योंकि पिछले साल के जो ग्राफिक्स आए थे उसमें काफ़ी हद तक हमें टच नज़र आया था पाकिस्तानी फ्लैग का। यहाँ पर आप कलर कम्बिनेशन देख सकते हैं कि पाकिस्तानी फ्लैग के साथ काफ़ी हद तक जो है वो आप कह सकते हैं सिमिलर हैं। और यहाँ पर जब टापे की जानिब आप आते हैं तो सिंपली लिखा हुआ है C G one two five S C, यानी कि स्पेशल एडिशन मॉडल इसको इंट्रोड्यूस कराया गया था। इसका फ्रंट एम्बुलेंस भी देख सकते हैं ब्लैक के अंदर दिया गया, जबकि वहाँ पे हमें सिल्वर में नया अपग्रेड नज़र आया है। ग्राफिक्स के अंदर भी बहुत बड़ा अपग्रेड नज़र आया है, एंटायरली चेंज कर दिया गया पूरे फ्रेम्स ग्राफिक्स को। हालांकि जो पिछले मॉडल आ रहा था 2022 का मॉडल आ रहा था, उसके अंदर जो ग्राफिक्स था वो इतना बड़ा अपग्रेड नहीं था, बट यहाँ पर जो है वो इस साल का काफ़ी बड़ा अपग्रेड ग्राफिक्स में भी नज़र आया। यहाँ पर भी जो है कोटिंग वगैरह बेहतर कर दी गई है, कलरिंग बेहतर कर दी गई है। अब आपको जंग वगैरह से भी बाइक काफ़ी हद तक सेफ नज़र आएगा। इंजन की परफॉर्मेंस की बात कर ली जाए तो इंजन की परफॉर्मेंस में ये देख सकते हैं आप, इंजन का स्ट्रक्चर तो आपको सिमिलर नज़र आएगा, लेकिन यहाँ पर जो है वो 24 मॉडल के अंदर पिस्टन को बेहतर कर दिया गया पहले के मुकाबले में। उसके अलावा जो है कार्बोरेटर बेहतर हो गया है, कार्बोरेटर के अलावा आपको जो है यहाँ पर टॉर्क बेहतर देखने को मिल जाएगी, जिसकी वजह से इंजन की जो है वो आपको बेहतर लाइफ नज़र आएगी और इंजन की टॉप स्पीड भी बेहतर नज़र आएगी। वाइब्रेशंस जो इस बाइक में नज़र आती थी बहुत ज़्यादा, हालांकि पाँच गरारी सेट था बट ओवर हेड वाल होने की वजह से जो है वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा रहती थी, उस वाइब्रेशन पे भी काफ़ी बड़ा कंट्रोल नज़र आया और अब आपको काफ़ी कम वाइब्रेशन देखने को मिल जाएगी इस बाइक के अंदर ट्वेंटी फोर मॉडल के अंदर। जबकि अब अगर हम ट्वेंटी थ्री मॉडल की बात करते हैं तो इसमें वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा आपको मिल जाती है और एवरेज भी कम मिलती है ट्वेंटी थ्री मॉडल के अंदर, इंजन की लाइफ भी थोड़ी कम है और साथ साथ जो है परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी हद तक कंपैरिजनली कम देखने को मिल जाएगी। तो ओवरऑल ग्राफिक्स तो आप खुद डिसाइड करेंगे कौन से ग्राफिक्स आपको ज़्यादा बेहतर लगे। असम्बली साइड पे एक दफ़ा आ जाए तो असम्बली साइड के अंदर जो है वो ज़्यादा बड़ा अपग्रेड नहीं है। दोनों साइड की चाहे 24 मॉडल देखें 23 मॉडल देखें तो असम्बली आल दो आपको काफ़ी हद तक सिमिलर नज़र आती है। बट सीट के अंदर भी एक बड़ा अपग्रेड है और साथ साथ जैसे कि मीटर की मैंने बात की थी, मीटर के अंदर बड़ा अपग्रेड है। सीट्स पहले से थोड़ा सी बड़ी भी कर दी गई हैं, वाइट सीट हो गई हैं और जो परफॉर्मेंस बेहतर हो गई है, काफ़ी कंफर्टेबल सीट कर दी गई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा एक राउंड शेप का जो है ना आपको मीटर देखने को मिल जाता है और जबकि 24 मॉडल के अंदर आपको थोड़ा कर्व्स के अंदर देखने को मिला और अट्रैक्टिव भी बहुत अच्छा था, ग्राफिक्स अच्छे यूज़ किए गए, तो मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव लगा as compare to this 2023 model. तो यहाँ पर मैं काफ़ी अप्रिशिएट करूँगा होंडा को कि होंडा ने 24 मॉडल के अंदर काफ़ी बड़े अपग्रेड्स कर दिए हैं, जो कि मेरे ख्याल में कंज्यूमर के लिए एक बड़ा चैलेंजिंग हो चुका है अब नया मॉडल लेना। जो लोग यही सोचते थे कि यार होंडा बड़े अपग्रेड्स नहीं लेकर आता, तो इस साल जो है होंडा ने काफ़ी अच्छा अपग्रेड किया अपने हर मॉडल के अंदर और आप लोगों के लिए एक चॉइसेबल जो है बाइक को बना दिया कि अब आप पुराने मॉडल के मुकाबले में काफ़ी हद तक चूज़ कर सकते हैं। रेड के ग्राफिक्स भी आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं, इसके अंदर जो 23 का मॉडल था सिमिलर वही ग्राफिक्स है जो आपको जो है ना ब्लैक में देखने को मिले। इसमें भी ज़्यादातर जो पाकिस्तानी फ्लैग को टच किया गया था पिछले साल और जिसमें वाइट का टच और ग्रीन का टच था, वही पाकिस्तानी फ्लैग से जो है काफ़ी हद तक इंस्पायर्ड नजर आए थे हमें ग्राफिक्स। लेकिन सीजी यहाँ पर भी गोल्ड में नज़र आया हमें। तो हो सकता है कि शायद होंडा पहले से अपनी प्लानिंग कर रहा था गोल्ड एडिशन को लॉन्च करने की और उसका कहीं ना कहीं टच जो है वो थोड़ा बहुत दिया जा रहा था। तो अगर बात करें फाइनल कंक्लूजन की, क्या 23 मॉडल लेना चाहिए, 24 मॉडल लेना चाहिए, तो भाई इस दफ़ा के जो 24 मॉडल्स आए हैं, चाहे वो किसी भी मॉडल में देखें और स्पेशल एडिशन में जब हम कंपैरिजन करते हैं तो एक बहुत बड़ा अपग्रेड नज़र आया परफॉर्मेंस को लेकर, जिसमें ओवरऑल बाइक के जो है परफॉर्मेंस बहुत हद तक बेहतर हो चुकी है, एवरेज बेहतर देगी बाइक, कार्बोरेटर बेहतर हो गया है, बाइक की इंजन लाइफ बेहतर नज़र आएगी आपको 24 मॉडल के अंदर, और साथ साथ जो है वो इनिशियल पिकअप बेहतर हो गई है और लाइफ बेहतर हो गई है, जिससे वाइब्रेशन भी कम हो गई है बाइक के अंदर, सीट्स कंफर्टेबल हो गई हैं, बाइक के अंदर एक नए ग्राफिक्स देखने को आपको मिल जाएंगे, फ्रंट का एम्बुलेंस चेंज हो गया है, फ्रंट का मीटर चेंज हो गया है, तो काफ़ी बड़े अपग्रेड्स जो हैं वो हमें नज़र आए हैं 24 मॉडल के अंदर। तो मेरे ख्याल में एक काफ़ी रीज़नेबल इन्वेस्टमेंट हो सकती है अगर इस साल आप 24 का मॉडल लेंगे स्पेशल एडिशन। बट गाइस एक चीज़ आप लोगों को मेंशन करता जाऊँ, इसकी इस वक्त जो प्राइस है स्पेशल एडिशन की वो तकरीबन आपको जो है वो तीन लाख के राउंड अबाउट यानी कि दो लाख बयासी हज़ार नौ सौ की मिल रही है। बट यहाँ पर एक चैलेंजिंग चीज़ ये नज़र आती है कि दस हज़ार के फ़र्क के साथ आपको गोल्ड एडिशन देखने को मिल जाता है, जो इसके मुकाबले में देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। तो यहाँ पर एक बड़ा चैलेंज निकल कर आता है कि क्या गोल्ड की तरफ जाएँ या इसकी तरफ जाएँ। तो अगर आप गोल्ड के साथ कंपैरिजनली देखेंगे तो मेरे ख्याल में गोल्ड एक बेहतर ऑप्शन निकल कर आएगा आप लोगों के लिए। बट अगर आप इसको पुराने मॉडल के मामले में कंपैरिजन करेंगे तो फिर मेरे ख्याल में एक अच्छा ऑप्शन है। एक तो मेजरली परफॉर्मेंस में भी काफ़ी अपग्रेड्स जैसे मैंने बताया वो नज़र आ रहे हैं और बॉडी शेप और लुक के अंदर भी एक बड़ा अपग्रेड है। तो मेरे ख्याल में हाईली सजेस्टेड है कि अगर आप तेईस मॉडल यूज़ कर रहे हैं तो आपको चौबीस की तरफ शिफ्ट होना चाहिए, आपको इंशाल्लाह बड़ा अपग्रेड बाइक के अंदर नज़र आने वाला है। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब। अच्छा गाइस, जो लोग मुल्तान से हैं और अगर हमारे चैनल पर जो है कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, अपनी वीडियो में आना चाहते हैं हमारी, कोई अपना यूज़र रिव्यू देना चाहता है बाइक का, कोई स्पीड टेस्ट देना चाहता है, कोई एवरेज टेस्ट देना चाहता है, जिस भी तरह का आप जो है ना कंटेंट हमारे चैनल पे अपलोड करवाना चाहते हैं तो आप हमारे साथ कोलैबोरेट कर सकते हैं, हमारे पास हैं, इंशाल्लाह आपकी वीडियो बनाएंगे और अपने चैनल पर अपलोड करेंगे। तो उसके लिए जो है वो ज़रूर आप ऐसा करें ताकि जो है जो देखने वाले व्यूअर्स हैं उनको हम चाहते हैं कि एक्चुअल व्यूज़ भी मिले, जो लोग बाइक्स इस्तेमाल कर रहे हैं उनको कैसा रिजल्ट देखने को मिल रहा है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि जो लोग यूज़ कर रहे हैं उनको फीडबैक देना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसलिए मैं यही कहूँगा कि जो लोग मुल्तान से हैं तो वो ज़रूर मुझसे राब्ता करें जिनके पास नए मॉडल्स हैं, ताकि हम उनके ऊपर एक यूज़र रिव्यूज़ की सीरीज़ भी लॉन्च कर सकें और आवाम का फ़ायदा कर सकें। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिएगा लाइक। अल्लाह हाफिज़।